आप जिस परिवार में आप चले गए थे उसमें आपका दम भी घुट रहा था और बिहार की जनता बर्बाद भी हो रही थी। आप वहां से निकल गए, आपकी आयु भी बढ़ गई और बिहार भी बच गया। तो कुमार जी के आने पर हमारे नेता ने शुभकामनाएं भी दी, बधाई भी दी, शपथ ग्रहण में भी हम लोग साथ गए।
बिहार में पिछले कई दिनों से राजनीतिक सरगर्मी काफ़ी तेज देखी जा रही थी और इसी उथल-पुथल के बीच एक बार फिर से मुख्यमंत्री nitish kumar ने महागठबंधन का साथ छोड़ एनडीए का दामन थाम लिया है। हालांकि इस एनडीए में कई ऐसे पार्टियां भी मौजूद हैं जो लगातार nitish kumar का विरोध कर रहे थे। ऐसे में अभी हम हैं राष्ट्रीय लोक जनता दल के कार्यालय में, जहां राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रवक्ता हैं रामपुकार सिन्हा, इनसे बात करते हैं। सर, क्या लगता है जिस तरह से nitish kumar एक बार फिर से एनडीए में शामिल हो गए हैं, upendra kushwaha कितने गुड फील कर रहे होंगे?
देखिए, गुडपिल क्या, एनडीए गठबंधन में आदरणीय nitish kumar जी आए हैं, जो बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, उनका हम एनडीए गठबंधन के घटक दल राष्ट्रीय लोक जनता दल की ओर से हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। और, और हम लोग की ताकत बढ़ी है जब nitish kumar जी आए हैं और उस गठबंधन को तो, तोड़ कर आए हैं जिस गठबंधन में उनका दम घुट रहा था और बिहार भी बर्बाद हो रहा था। तो एनडीए गठबंधन में आए, एनडीए गठबंधन उनका पुराना घर है, तो पुराना घर में आए तो इसलिए उनका स्वागत है, अभिनंदन है।
लगातार upendra kushwaha उनका विरोध किया कर रहे थे, आखिर इस यह विरोध किस लिए था? nitish kumar से था या फिर आरजेडी से था?
देखिए, आप मीडिया के लोग जो बोल रहे हैं कि उनका विरोध कर रहे थे, आपको ये समझना चाहिए कि nitish kumar जी के पार्टी में, जनता दल यू में, हमारे नेता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष upendra kushwaha जी ने अपनी पार्टी को उनके कहने पर समाहित कर दिए थे। लेकिन विरोध तब शुरू हुआ कि जब जिस बिहार की जनता ने आदरणीय nitish kumar जी को उस परिवार के खिलाफ मुख्यमंत्री बनाया था और मीटिंग में नीतीश जी बोलने लगे कि मेरे बाद यही उत्तराधिकारी होगा, तो यहां विरोध शुरू हुआ हमारे नेता आदरणीय upendra kushwaha जी से। और वो कहे कि नहीं, बिहार की जनता ने मैंडेट आपको दिया है, उस परिवार को नहीं दिया है, इसलिए विवाद शुरू हुआ था, बाकी कहीं कोई विवाद नहीं है।
कहा जा सकता है कि upendra kushwaha के द्वारा लगातार nitish kumar को एक तरह से कहा जा सकता है, समझाया जा रहा था कि आप उनके साथ ना जाएं, इसके कारण ही ये खमियाजा भुगतना पड़ा था कि upendra kushwaha को एक बार उनके साथ अलग होना पड़ा। लेकिन अब एक बार जब फिर से वो एनडीए में शामिल हो गए हैं तो क्या अब कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए upendra kushwaha तैयार हैं?
बिल्कुल, हमारे नेता का तो ट्वीट भी आया था, आप तो लोग देखे भी होइएगा ना, पूरा मीडिया के लोग, पूरा बिहार और देश दुनिया देखा। हमारे नेता बोले भी कि नीतीश जी, आप जिस परिवार में आप चले गए थे उसमें आपका दम भी घुट रहा था और बिहार की जनता बर्बाद भी हो रही थी, आप वहां से निकल गए, आपकी आयु भी बढ़ गई और बिहार भी बच गया। तो nitish kumar जी के आने पर हमारे नेता ने शुभकामनाएं भी दी, बधाई भी दी। शपथ ग्रहण में भी हम लोग साथ गए, मुख्यमंत्री के नौवीं शपथ ग्रहण में, नौवीं बार शपथ ग्रहण लिए उन, हम लोग गए वहाँ। आदरणीय भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी का फोन भी आया हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पास कि मंत्रिमंडल के गठन में शामिल होना है नई सरकार में, और हम लोग गए वहाँ।
जैसा कि आपने कहा कि upendra kushwaha ने पहले ही बात कह चुका था कि वो आरजेडी से काफ़ी परेशान चल रहे थे, अपने जो सहयोगी पार्टी थे उनसे nitish kumar नाराज चल रहे थे, जिसके कारण उन्हें एक ना एक दिन हटना ही था और अंततः आज यही हुआ। और एक बार nitish kumar ने आज फिर से आरजेडी पर बड़ा हमला बोला है और कहा है कि वहाँ हमें कार्य करने, किस कोई भी कार्य करने का जो आज़ादी थी वो आज़ादी नहीं मिल पा रही थी। तो कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि मुख्यमंत्री nitish kumar आरजेडी के दबाव में काम कर रहे थे।
बिल्कुल एकदम सही बात है और पूरा बिहार की जनता जान रही है ना कि राष्ट्रीय जनता दल के लोग कैसे प्रेशर पॉलिटिक्स करते हैं, और प्रेशर पॉलिटिक्स में ही आदरणीय nitish kumar जी की तबीयत भी खराब होती जा रही थी। और प्रेशर पॉलिटिक्स में नीतीश जी कभी प्रेशर पॉलिटिक्स नहीं किए, वो तो एक लोकतांत्रिक मूल्यों पर चलने वाले लोग हैं और वे एनडीए में बहुत गुड फील कर रहे हैं और एनडीए में आए हैं। एनडीए का परिवार बड़ा हुआ है। भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय लोक जनता दल, जनता दल यू, लोक जनशक्ति पार्टी, रामविलास जी की पार्टी जो है चिराग जी उनके नेता हैं, फिर जीतन राम मांझी जी की पार्टी है हम, फिर पशुपति पारस जी के, सभी लोग मिलजुल कर एनडीए को हम लोग मजबूत करके बिहार की 40 की 40 लोकसभा सीट जिताने में हम लोग संकल्पित हैं।
रामपुकार जी, एक आखिरी सवाल यह है कि अब लोकसभा चुनाव होना है, ऐसे में एनडीए का जो गठबंधन है इसमें टिकट शेयरिंग कैसे लोगों को क्या किया जाएगा, टिकट शेयरिंग पर कैसे बात बन पाएगी, या फिर अंत में एनडीए में भी टूट होगी, ऐसी भी संभावना है आरजेडी की ओर से जताई जा रही है।
ज्ञानेंद्र वर्मा जी, देखिए, आप Darsh News के एक प्रखर पत्रकार हैं, आपको मालूम होनी चाहिए कि जब nitish kumar जी इंडी अलायंस से गठबंधन तोड़े तो बैठकर सारी बातचीत हो गई है। हम लोगों में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। झमेला तो इंडी अलायंस के लोगों को है कि कभी ममता बनर्जी अलग हो गई, अरविंद केजरीवाल जी अलग हो गए, nitish kumar जी हाँ अपने पुराने घर में लौट आए, तो वो तो खंडित हो गया, इंडी अलायंस समाप्त हो गया। राहुल जी पदयात्रा कर रहे हैं, कोई इंपॉर्टेंस नहीं मिल रही है बिहार में। इसलिए इस बार देश में आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी की लहर चल रही है और एनडीए गठबंधन पूरी मजबूती के साथ तीसरी बार एनडीए गठबंधन की सरकार बनेगी केंद्र में और नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे और बिहार में 40 की 40 सीटें एनडीए गठबंधन के सभी उम्मीदवार जीतेंगे।
आरजेडी का सीधा कहना है कि चुनाव से पूर्व एक बार फिर से एनडीए बिखरेगा, कितनी सच्चाई लगती है आप लोगों को?
<laughs> हवा में तैरने दीजिए उन लोगों को। अब अपना घर को लोग देखे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। पहले ईडी अलायंस के लोगों को जवाब, ईडी के लोगों को जवाब दे जो ईडी पूछताछ कर रही है, पहले अपना घर देखे, दूसरे पर ताक झांक नहीं करे।
तो कहा जा सकता है कि एनडीए एकजुट है।
एनडीए पूरी एकजुट है, पूरी मुस्तैदी के साथ है और बिहार की 40 की 40 सीट जीताने, जीतने के लिए संकल्पित है और पूरा बिहार के सभी नेता कार्य में लगे हुए हैं।
जैसा कि आपने सुना कि रामपुकार सिन्हा जो हैं राष्ट्रीय लोक जनता दल के प्रवक्ता हैं, इन्होंने साफ कहा है कि इंडिया गठबंधन में टूट हो सकती है लेकिन एनडीए में कभी भी टूट नहीं हो सकती। और जहां तक nitish kumar की बात है तो nitish kumar से विरोध upendra kushwaha का नहीं था। हालांकि उन्हें बार बार ये समझाने की प्रयास किया गया था upendra kushwaha की ओर से कि आप जिनके साथ हैं वहां वो आप असहज भी फील कर रहे हैं। अंततः वही हुआ कि आज अपनी असहजता के कारण ही उन्हें पार्टी छोड़नी पड़ी। निश्चित रूप से upendra kushwaha उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए तैयार हैं। Darsh News के लिए ज्ञानेंद्र की रिपोर्ट।